तो फिर आपको लगता है कि एक पॉलिटिकल पार्टी को इसका श्रेय मिलना चाहिए, जबकि कोर्ट के आदेश पे मंदिर बन रहा है, तो इसमें एक पॉलिटिकल पार्टी उसका क्रेडिट ले रही है?
हाँ, मुझे लगता है कि वो जैसे कि मैंने काफ़ी BJP सपोर्टर्स को देखा है, तो वो लोग ये मतलब कि भई Ram Mandir, हिंदुत्व इन सारी चीज़ों को थोड़ा ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं। और जैसे हम न्यूज़ चैनल्स में भी देखते हैं, मैंने काफ़ी सुन देखा है कि भई BJP ने इतना बड़ा जो विवाद था उसको सॉल्व करवा दिया, जबकि वो कोर्ट का था।
कहीं ना कहीं ये भी है, मैं तो एज अ हिंदू भी ये बोल रही हूँ कि सिर्फ मंदिरों के लिए तुम क्यों बजट पास कर रहे हो, मस्जिदों के लिए भी करो फिर तो।
भाई देखिए, Love Jihad हो रहा है, लड़कियां हिंदू लड़कियों को मुस्लिम लड़के ले जाते हैं, उनके पास अपना कोई दिमाग नहीं होता, लड़कियों के पास लड़का बहकाता है, लड़की चली जाती है।
ऐसा नहीं है मैम, वो लड़कियां खुद का भी तो दिमाग लगा सकती है ना, वो खुद भी सोच सकती है कि हमें किसके साथ जाना है, किसके साथ नहीं जाना है।
लड़कियां क्या अपनी एजुकेशन पूरी नहीं कर रही? जो आप लड़की अपना बाहर नहीं जा रही, क्या वो उसको अच्छा अपने अच्छे गलत का पता नहीं है? जो आप जाके बोल देते हो कि वो लड़का गलत था या वो मुस्लिम लड़की गलत थी या वो हिंदू लड़की गलत थी, ये बात तो नहीं है।
जो समझ रहा है कि सरकार ने इतना काम नहीं किया जितना उनको करना चाहिए था, वो कह रही है कि कोचिंग क्लास वो गई जो गवर्नमेंट ने शुरू की।
मैम अभी भी चल रही है वो कोचिंग, बंद नहीं हुई है वो कोचिंग, अभी भी चल रही है। शहीद का कटर, हम खुद जा रही है, ये देखो टी शर्ट पहन रखी है और टाइम है, ये रही टी शर्ट पहन रखी है, ये रही मैम, वही जाना है पूरी कहानी,
अधूरे सपनों की पूरी कहानी, एक पहल India.
Yes ma'am.
आप कह रही थी इस कोचिंग से आपको क्या फ़ायदा हुआ?
इस मैम बहुत कुछ फ़ायदा हुआ है। हमें ना यूपीएससी की तैयारी करना चाहते थे, लेकिन हमारे पास इतना वो पैसे वगैरह कुछ नहीं थे, हम गरीब परिवार से हैं, तो हमें ये प्लेटफॉर्म मिला कि है ना, फिर हमने फॉर्म लगाया इसका ऑनलाइन, तो हमें एडमिशन मिला था, तो हम जाके एडमिशन कराए।
जो जैसे ज़्यादा पैसे वाले होते हैं वो अच्छी कॉलेजेस, अच्छे इंस्टीट्यूट, हर चीज़,
आप ये कह रही हैं कि कमज़ोर तबकों में भी पैसे वाले लोग फ़ायदा उठा लेते हैं Reservation.
और जो जो रियल में जो लायक होता है उस चीज़ उसको नहीं मिलता।
नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं Arfa Khanum Sherwani. Jaipur शहर में इस वक्त हम मौजूद हैं। यहाँ के दो मशहूर कॉलेजेस हैं राजस्थान यूनिवर्सिटी के, वो है महारानी कॉलेज और महाराजा कॉलेज। महाराजा है महाराजाओं के लिए यानी कि पुरुषों के लिए, और महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए यहाँ महारानी कॉलेज। ये बहुत बड़े कॉलेजेस में शुमार है। अलग अलग तरह के कोर्सेज पढ़ाए जाते हैं। यहाँ लड़कियाँ हमारे साथ मौजूद हैं जो कि अंडर ग्रेड कोर्सेज में हैं फ़िलहाल, अलग अलग तरह से बीए ऑनर्स या बीए पास की स्टूडेंट्स हैं और कंप्यूटर्स भी पढ़ रही हैं कुछ लड़कियां, और अलग अलग सालों की हैं, फर्स्ट ईयर से लेकर थर्ड ईयर तक। इन तमाम लड़कियों के ज़रिए, छात्राओं के ज़रिए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि युवाओं के मुद्दों को लगातार आप देखते हैं हर पॉलिटिकल पार्टी अपने मैनिफेस्टो में जगह देती है कि युवाओं को हम आगे बढ़ाएंगे, उनकी शिक्षा के लिए काम करेंगे, रोज़गार में आगे बढ़ाएंगे। लेकिन पिछले कुछ दिनों में दो महत्वपूर्ण जो डिबेट के पहलू हैं वो सामने आए हैं। वो एक पहलू है, एक है धर्म पर आधारित राजनीति और दूसरा है जातिगत राजनीति। इस पर भी युवाओं को उनके जो असली मूलभूत मुद्दे हैं उनको भुलाकर उनको धर्म या जाति के आधार पर बांटने की लगातार कोशिश हुई है। यहाँ इन छात्राओं के ज़रिए हम ये समझेंगे कि क्या वो उस जाल में फंस रही हैं, क्या वो ये समझती हैं कि वो एक युवा हैं और उनको रोज़गार की ज़रूरत है, शिक्षा की ज़रूरत है, बुनियादी उनके अधिकारों और बुनियादी आज़ादी की ज़रूरत है, या फिर वाकई जो धर्म और जाति का जंजाल है उसमें हमारा युवा फंसता नज़र आता है। हालांकि मैं देखती हूँ कि इस तरह की टेंडेंसी पुरुषों में ज़्यादा होती है, लेकिन क्या लड़कियाँ क्या सोच रही हैं, क्या वो अलग सोचती हैं और राजस्थान चुनाव के मद्देनज़र उनकी राजनीतिक पसंद क्या है, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। आ, सबसे पहले मैं आपके साथ शुरुआत कर लेती हूँ। अब लगातार हम जैसे देख रहे हैं कि BJP लगातार लोगों को धर्म के आधार पर बांटने की कोशिश कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ Congress पार्टी है वो ये कहती है कि भाई हम आ, जो सर्वे कराएंगे, कास्ट बेस्ड सर्वे कराएंगे, जो एक तरह से वो ये कह रहे हैं कि सोशल जस्टिस या जो सामाजिक न्याय है उसके लिए एक अच्छी बात हो सकती है, क्योंकि जब तक आप गिनेंगे नहीं लोगों को तो पता नहीं चलेगा कितना आरक्षण मिलना चाहिए। आप में से दोनों आइडियाज़ में से कौन सी बात आपको अट्रैक्ट करती है?
मैम सोशल जस्टिस, क्योंकि रिलीजन के बेसिस पे अगर तुम ये करने लगे तो वैसे भी जो माइनर है वो रह जाएंगे, मैम माइनॉरिटी रह जाएगा।
माइनॉरिटी रह जाएगा।
और अगर Reservation की बात करें तो जनरल तो पीछे रह ही रहा है। तो सोशल जस्टिस अगर देनी है तो मुझे अट्रैक्ट करता है कि दोनों चीज़ें, माइनॉरिटी, रिलीजन और कास्टिज्म के साथ साथ Reservation, सबका मुद्दा एक साथ उठे। सोशल जस्टिस का मतलब ही है कि हम हर एक चीज़ को सोशली जस्टिस दिला पाए।
सामाजिक न्याय दिला पाएँ कि यानी सामाजिक रूप से जो पिछड़े हुए जो तबके हैं उनको इंसाफ मिल सके। आप में से कितने लोगों को पता है कि बिहार स्टेट ने एक कास्ट बेस्ड Reservation किया, कित, कास्ट बेस्ड सर्वे किया? कितने लोगों को मालूम है? आपको मालूम है? और किसी को मालूम है यहाँ कि देश भर में ये मांग उठ रही है कि कास्ट के आधार पर मतलब एक सिंपल गिनती हो जाए कौन कि, किसका नंबर कितना है, ताकि इसमें आसानी हो कि किसको कितना हिस्सा मिलना चाहिए। एक नारा भी है, आपने सुना होगा, जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, है ना? तभी हम कहते हैं कि भाई इतनी लड़कियां हैं और इतने लड़के हैं तो लड़कियों को इतनी जगह मिलनी चाहिए, लड़कों को उतनी। आप में से सिर्फ आपने सुना है कास्ट बेस्ड, आप बताइए क्या सुना आपने?
मैंने ये सुना था कि बिहार में मतलब एक चैनल है करंट अफेयर में मैंने पढ़ा था दृष्टि से कि बिहार में सर्वप्रथम कास्ट सर्वे हुई है और उसमें मुझे आंकड़े नहीं पता अभी, लेकिन उसके ये भी कुछ ये भी है कि जाति के आधार पर हम चीज़ों को बेनिफिट कर पाएंगे लोगों को। आ, लेकिन इसमें ये भी है कि जातिवाद भी एक फैलता है कहीं ना कहीं, तो मुझे लगता है ये सही नहीं है। और यदि हम किसी को जातिगत जाति के आधार पर अगर बेनिफिट करते हैं तो जैसे किसी जाति के कम लोग हैं तो और किसी के ज़्यादा है, तो उस चीज़ में इस तरीके से थोड़ा मुझे लगता है भेदभाव होता है। और जैसे कि आप उन्होंने बोला कि धर्म के आधार पे, तो मुझे वो चीज़ें भी अच्छी नहीं लगी कि धर्म के आधार पे हम जैसे Ram Mandir अभी बनवाया था, तो उसमें ये है कि वो एक टूरिज़्म के हिसाब से तो सही है, बट वो लंबे टर्म के लिए थोड़ा सा मुझे लगता है अगर एजुकेशन पे काम किया जाता तो वो थोड़ा ज़्यादा बेटर होता।
और फिर आपको लगता है कि एक पॉलिटिकल पार्टी को इसका श्रेय मिलना चाहिए, जबकि कोर्ट के आदेश पे मंदिर बन रहा है, तो इसमें एक पॉलिटिकल पार्टी उसका क्रेडिट ले रही है?
हाँ, मुझे लगता है कि वो जैसे कि मैंने काफ़ी BJP सपोर्टर्स को देखा है, तो वो लोग ये मतलब कि भाई Ram Mandir, हिंदुत्व, इन सारी चीज़ों को थोड़ा ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं। और जैसे हम न्यूज़ चैनल्स में भी देखते हैं, मैंने काफ़ी सुन देखा है कि भाई BJP ने इतना बड़ा जो विवाद था उसको सॉल्व करवा दिया, जबकि वो कोर्ट का था, वो श्रेय ले रही है और इस चीज़ से बहुत पब्लिसिटी भी कहीं ना कहीं BJP की हो रही है, तो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए।
आप भी सहमत नहीं हैं इस बात से?
हाँ मतलब वो लोग कास्टिज्म और फिर रिलीजन दोनों को मिक्स कर रहे हैं इलेक्शन में, जबकि ये तो बात ही नहीं है।
जी बताइए।
युवा जो है उनके ऊपर फोकस करना चाहिए एजुकेशन।
तो BJP कह रही है कि भाई हम आपको मुफ्त में दर्शन कराएंगे अयोध्या के मंदिर का, Ram Mandir का। अच्छी बात है, पॉलिटिकल पार्टी को ऐसा करना चाहिए।
मैम ये बात मतलब थोड़ी अजीब सी लगी कि मुफ्त में दर्शन कराएंगे, मंदिर में जाके आप क्या पैसे देते हो? मतलब पैसे लगते हैं मंदिर में जाने के लिए, ऐसा थोड़ी ना होता है।
और आपको लगता है कि क्या ये पॉलिटिकल पार्टी का काम है? मतलब हम पॉलिटिशियन को जो चुन के भेजते हैं वो क्या इसलिए भेजते हैं कि वो हमें मंदिर के दर्शन कराएं?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
कितने लोगों को लगता है कि ये सही नहीं है ऐसी बात कि हम दर्शन कराते हैं? आपको लगता है सही बात नहीं है? अगर आपको जाना होगा तो आप जाएंगी?
मंदिर एक सार्वजनिक जगह है, वहाँ पे तो सबका जाना मतलब वो रहता है कि इसमें पॉलिटिकल पार्टी क्या करेगी। पुराने टाइम से भी तो मंदिर बनते आ रहे हैं, उसमें भी तो सब जाते आ रहे हैं, तो इसमें नया क्या है? मतलब ये जो अब ये वैसे भी ये सुप्रीम कोर्ट बनवा रही है जो मंदिर, वो सुप्रीम कोर्ट बनवा रही है ना, इसमें पॉलिटिकल पार्टी कहाँ से आ गई? ये है, उनको क्रेडिट कहाँ से मिलना चाहिए, जबकि मंदिर तो एक सार्वजनिक जगह है, वहाँ पे सब जाते हैं, पहले भी जाते आते, मतलब पहले भी जा रहे थे लोग, अब भी जा रहे हैं।
उनको क्रेडिट नहीं मिलना चाहिए। ऐसा तो नहीं लगता जब से Narendra Modi जी आए तब से लोग मंदिर जाने लगे?
नहीं नहीं, ऐसा तो मैम दो हज़ार दो हज़ार चौदह से पहले भी दुनिया थी, 2014 से पहले भी India थी, 2014 से पहले भी मंदिर थे, तो इसमें ऐसा क्या नया आ गया जो मतलब ये जो पॉलिटिकल घुसा रहे हैं इसके अंदर, तो ये नया क्या हो गया इसके अंदर?
हम्म। नहीं, लेकिन BJP के जो फॉलोअर्स हैं वो तो ये कहते हैं कि भाई देश जो है वो 2014 से पहले ऐसा लगता है देश ही नहीं था, भारत ही नहीं था।
क्यों मैम ऐसे देश चल नहीं रहा था 2014 से पहले? 2014 से पहले भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हुई हैं जो मतलब सराहनीय है, बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे इंदिरा गांधी की, श्री, श्रीमती इंदिरा गांधी के टाइम पे भी बहुत सी चीज़ें ऐसी हुई थी। सड़कें क्या 2014 से पहले नहीं बनी थी?
और राजस्थान की तो बड़ी अच्छी सड़कें हैं वैसे।
बहुत अच्छी सड़कें हैं। तो ये ये हाँ, ये तो 1944 का बता रहे हैं ना ये कॉलेज, तो वो क्या 2014 के बाद बना है क्या?
और आपका कॉलेज तो 80 साल पुराना है, तो ये Modi जी ने नहीं बनवाया आपका कॉलेज?
ये ये कॉलेज दो नाइनटीन फोर्टी फोर में Modi जी कहाँ थे?
यही तो बात होती है।
यानी ये कॉलेज आपका मोदी जी से पुराना है ये कॉलेज। तो अच्छा आप ये बताइए, कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई देखिए जो एक तरह की एक तरह का जो हिंदू प्राइड है वो Narendra Modi वापस लेकर आए हैं, उन्हीं के काल में ये मंदिर बन पाया, ये तो दशकों से पुराना चल रहा था मुद्दा, उन्हीं के प्रधानमंत्री रहते ये मुद्दा सुलझा है।
Ma'am first of all India is a secular country ना, तो हिंदू मुस्लिम ये सब
अच्छा वो आपने याद दिला दी ये बात।
मैम मतलब हिंदू मुस्लिम करने का वो क्या है? अगर वो हिंदुज़म को प्रमोट कर रहे हैं तो मैम फिर जो बाकी रिलीजन्स है वो क्या करेंगे? मैम मुझे तो ये चीज़ भी बिल्कुल गलत लगती है कि करोड़ों Ram Mandir तुम बनवा रहे हो ठीक है, करोड़ों का बजट पास करने की क्या ज़रूरत है? अगर मानती हूँ टूरिज़्म प्रमोट करेगा, जीडीपी बढ़ेगी, तो मैम उसको अगर स्किल स्किल डेवलपमेंट में देते हो, एम्प्लॉयमेंट में देते हो, तो जीडीपी तो उससे भी प्रमोट करेगी, सबका कॉन्ट्रीब्यूशन होगा। तो मुझे नहीं लगता कि इतना करोड़ों का बजट पास करना और हिंदुज़म को प्रमोट करना मैम, फिर तो जो बाकी रिलीजन, और मैम कहीं ना कहीं ये भी है, मैं तो एज अ हिंदू भी ये बोल रही हूँ कि सिर्फ मंदिरों के लिए तुम क्यों बजट पास कर रहे हो, मस्जिदों के लिए भी करो फिर तो,
या फिर किसी के लिए ना करें।
या फिर किसी के लिए मत करो, करना है तो सबको आगे बढ़ाओ, नहीं तो किसी को भी मत बढ़ाओ।
ये कैमरा फोकस कीजिए इनके ऊपर और ध्यान से सुनिए कि ऐसा नहीं है कि राजस्थान में ऐसा लगता है कि ध्रुवीकरण हो चुका है, एक धर्म की आंधी आ गई है, सब कुछ खत्म हो गया है। यहाँ इस तरह के लोग भी हैं। नाम क्या है आपका?
रानू।
रानू जो है ये बता रही हैं कि ख़ुद एक हिंदू होने के नाते वो ये कह रही हैं कि या तो हर धर्म को प्रमोट किया जाए या किसी धर्म को प्रमोट ना किया जाए। मेरी राय में मैं चाहती हूँ किसी धर्म को प्रमोट ना किया जाए।
मैम एक्चुअली मतलब ये बंद ही कर देना चाहिए कि हिंदू मुस्लिम ठीक है ना यार। और आज के एजुकेटेड लोग जो है ना, यूथ भी, वो भी बोलता है कि हम हिंदू हैं, सनातन धर्म, तो मैम मैं तो I am shocked कि एजुकेशन होने के बाद भी आप ऐसी बातें कर रहे हो।
यानी आप यहाँ से इतने पुराने, इतने शानदार इस कैंपस से आप जा रही हैं पढ़ने के बाद और फिर वापस जब इस कॉलेज से निकलें तो सोचें कि मैं हिंदू हूँ या मैं मुसलमान हूँ।
मैम ये सोचने की ज़रूरत तो बिल्कुल भी नहीं पड़नी चाहिए, इतना एजुकेशन, इतना इतने एजुकेटेड होने के बाद भी हम ये कह रहे हैं कि हम हिंदू या मुसलमान हैं, ये तो बिल्कुल भी वो नहीं।
तो कितने लोग यहाँ ये मानते हैं कि धर्म की राजनीति नहीं होनी चाहिए और पॉलिटिकल पार्टियों का ये काम नहीं है कि मंदिर लेके जाएं, मस्जिद तो नहीं ले जा रहे हैं लेकिन मंदिर ना लेके जाएं, सब लोग ये मानते हैं? आप नहीं मानती हैं? नहीं, ये इधर बीच में बैठी हैं, आपका हाथ नहीं उठता देखा मैंने। कोई ऐसा है जो मानता है कि हाँ पॉलिटिकल पार्टी को मंदिर ले जाना चाहिए? कोई भी नहीं कह रहा है यहाँ पे। तो इसका मतलब मैं आपके पास आती हूँ जी, आपने कॉन्स्टिट्यूशन की भी अच्छी याद दिलाई।
यस मैम, कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि India एक सेक्युलर कंट्री है, तो इस हिसाब से जो हमारा स्टेट है, हमारा जो गवर्नमेंट है, उसे रिलीजन, किसी भी रिलीजन में किसी तरह की दखलंदाजी देनी ही नहीं चाहिए, चाहे वो हिंदी हिं, मतलब हिंदू रिलीजन हो या मुस्लिम रिलीजन हो, सिख हो, कुछ भी हो, किसी भी रिलीजन में उन्हें ये अलाउड नहीं है कि वो जाके इंटरफेयर करे। तो Ram Mandir बनवाना भी एक तरीके से इंटरफेरेंस ही है।
और आपको लगता है कि ये पिछले दिनों में बढ़ी है ये राजनीति धर्म पर आधारित?
यस मैम, रिलीजन ही नहीं बल्कि इनको यूज़ करके पीपल प्लीजिंग पॉलिसीज़ बनाई जाती है और मतलब कास्ट, जेंडर और ये सब चीज़ें यूज़ करके लाइक वुमेन को इन्फ्लुएंस करना बहुत ईजी होता है देन मेल, क्योंकि बहुत सी अभी भी फैमिलीज़ ऐसी है जहाँ पे वुमेंस जो हैं वो ये Politics को अपने मतलब जो मेल डोमिने डोमिनेशन तो है ही, तो उसमें होता है कि वुमेंस आर लाइक आप पे छोड़ते हैं हम, जो आप बोलोगे उसी पार्टी को हम जाके वोट कर देंगे। ये मतलब कॉन्शियसनेस नहीं है इतना अभी तक। तो
ये बहुत अच्छी आपने बात की कि धर्म चूंकि हावी होता है, इसलिए जो पेट्रियार्कल सोसाइटी है जहाँ पे पुरुषों का राज होता है, उनको राज करने का एक और मौका मिल जाता है धर्म के आधार पर।
Yes ma'am, male dominating society बहुत ज़्यादा है अभी भी, ऐसा नहीं है कि मतलब ख़त्म हो गई है, वो अंदर ही अंदर कहीं पे छुपी हुई है अभी भी।
अच्छा, आप में से लोगों को ये भी लगता है कि धर्म की राजनीति ने कहीं ना कहीं जो आ, जो महिलाओं के मुद्दे हैं उनको दबाया है? कोई बताएगा? आप बताएंगे? हाँ। देखिए Love Jihad हो रहा है, लड़कियां हिंदू लड़कियों को मुस्लिम लड़के ले जाते हैं, उनके पास अपना कोई दिमाग नहीं होता, लड़कियों के पास लड़का बहकाता है, लड़की चली जाती है।
ऐसा नहीं है मैम, वो लड़कियां खुद का भी तो दिमाग लगा सकती है ना, वो खुद भी सोच सकती है कि हमें किसके साथ जाना है, किसके साथ नहीं जाना है। उनका खुद का भी वो देखती हैं। पर
मैम ऐसा तो नहीं है, लेकिन लड़कियां क्या अपने एजुकेशन पूरी नहीं कर रही? जो आप लड़की अपना बाहर नहीं जा रही, क्या वो उसको अच्छा अपने अच्छे गलत का पता नहीं है? जो आप जाके बोल देते हो कि वो लड़का गलत था या वो मुस्लिम लड़की गलत थी या वो हिंदू लड़की गलत थी, ये बात तो नहीं है।
लड़कियों के पास अपना दिमाग होता है,
दिमाग होता है। और हमेशा ये बात आती है कि है ना मुस्लिम लड़के ने फंसा लिया या फिर ना उस हिंदू लड़की थी, ये रिलीजन की बात कहाँ से आ जाती है? लव तो हो जाता है, हो जाता है, ये देख के थोड़ी होता है कि वो हिंदू है या मुस्लिम है।
किसी से भी हो जाता है ना। ऐसा देख के, धर्म देख के प्यार नहीं होता क्या? <laughs>
<laughs> कभी हुआ नहीं।
आप धर्म नहीं देखती जब प्यार करती हैं?
मैम मैं एग्नोस्टिक हूँ, मुझे रिलीजन से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, गॉड है होंगे नहीं होंगे, मैंने तो नहीं देखा ना अभी। और दूसरी बात कि Ram Mandir की बात चल रही है यहाँ पे, मैम जिस जगह की जहाँ जैसी हिस्ट्री होगी वैसा ही तो बनेगा। वहाँ बाबरी मस्जिद की कोई हिस्ट्री नहीं है तो बाबरी मस्जिद क्यों बनेगा उधर। और दूसरी चीज़ की लेफ्ट विंग और राइट विंग का जो ये जो मिसकॉन्सेप्शन फैल रखा है लोगों में कि राइट विंग के होंगे तो वो BJP को सपोर्ट करेंगे और लेफ्ट विंग के होंगे तो वो Congress को सपोर्ट करेंगे। सो बिल्कुल मिसकॉन्सेप्शन फैल रखा है। और ये जो है ना जय श्री राम जय श्री राम का आतंक और फैल रखा है। लोग कुछ भी गालियाँ दे जाते हैं वीडियोस के अंदर आके, मुस्लिम्स को बोल जाते हैं, कुछ भी बोल जाते हैं, फिर एंड में जय श्री राम बोलते थे, वो मुझे थोड़ा इफेक्ट करता है, अफेक्ट करता है थोड़ा सा। और है ना ये जो डिवीजन है ना, डिवीजन ये मेन रीज़न है लड़ाई का। ये डिवीजन क्रिएट कर रही है Modi गवर्नमेंट भी क्रिएट कर रही है। लेकिन Congress की एक बात मुझे सही नहीं लगती कि वो नेपोटिज्म भी फैला रही थी पहले। और दो हज़ार नेपोटिज्म इन द सेंस कि वो अपने परिवारवाद का कर रही थी कि है ना, Rahul Gandhi डिजर्व ही नहीं करता।
जैसे कि नहीं तो अब Rahul Gandhi तिरपन साल के हो गए, अभी तो प्रधानमंत्री नहीं बने।
मैम वो डिजर्व ही नहीं करता।
नहीं तो अगर सोनिया गांधी अगर बनना चाहती तो प्रधानमंत्री बन जाती, मनमोहन सिंह क्यों बने?
मैम सोनिया गांधी इटली से थी, अगर यहाँ वहाँ पे है ना ऐसा कुछ होता जैसे कि ऋषि सुनक है, ऋषि सुनक को कोई एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा क्योंकि वो इंडियन थे।
नहीं आप ये बताइए, आप कह रही हैं इटालियन है सोनिया गांधी, आपको पता है कि वो जब शादी करके यहाँ आई, उन्होंने एक इंडियन से शादी की, उनके हिंदुस्तानी बच्चे हुए, बच्चों के भी बच्चे हो गए, क्या हम उन्हें स्वीकार नहीं करेंगे कि वो हिंदुस्तानी बन गई हैं?
हम स्वीकार करेंगे पर देश को हम किसी बार डांसर के हाथ में नहीं दे सकते। पहली
नहीं, अच्छी नहीं लगी आपकी ये बात मुझे। आप सहमत हैं आप में से कोई इस बात के?
मैम इतने टाइम से दूसरी चीज़ कि इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे Narendra Modi लेके गए India को, India को कोई नहीं जानता था 2014 से पहले। सो बोलते कि
इंटरनेशनल पे तो गया है बट नेशनल में कहाँ गया मैम? इंटरनेशनल पे India प्रमोट हो गया, जीडीपी बढ़ गया, सब हो गया, बट नेशनल में क्या हुआ? नेशनल में तो कुछ भी नहीं हुआ। नेशनल में अब भी देखो आप, गाँवों की वही हालत है जो पहले थी। मैम कोरोना के बाद जो वेल डेवलप्ड सेक्टर था ना, जो अमीर था वो और अमीर हो गए, जो गरीब थे वो गरीब रह गए, क्योंकि वो डिजिटली कनेक्टेड थे ही नहीं। तो
एक मिनट मैं थोड़ा सा वापस जाना चाहती हूँ आपकी बात पे, बड़ा दुख हुआ मुझे ये सुन के कि आपकी जैसी पढ़ी लिखी लड़की, उन्होंने कहा बार डांसर कहा आपने सोनिया गांधी।
बात नहीं है यहाँ पे, उन्होंने उनको जब Narendra Modi
नहीं, आप एक पॉलिटिशियन के तौर पे उनको पसंद नापसंद कर सकती हैं, लेकिन उनको बार डांसर कहना,
no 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 ma'am, उन्होंने जब Narendra Modi को चाय वाला बोला तो वो चीज़ भी तो अफेक्ट करनी चाहिए ना लोगों वो वो खुद वो खुद कहते हैं, लेकिन मेरे को प्लीज़ मेरे को स्टिल ही अफेक्ट करती है बात।
तो Narendra Modi तो खुद कहते हैं ना वो चाय वाले हैं, उन्होंने खुद कहा कि वो चाय बेचते हैं।
और दूसरी चीज़ कि Narendra Modi 2014 से पहले India को, मतलब मैं अभी ना अगर यहाँ पे राजस्थान की बात करूँ मैं तो आरपीएससी, आरपीएससी को पूरी दुनिया जानती है, पूरी India जानता है क्या करती है। यहाँ पे भी नेपोटिज्म है, यहाँ पे Congress की गवर्नमेंट है अभी।
चलिए मैं इनकी बात से कोई कोई काउंटर करना चाहता है जब ये कह रही हैं कि भाई वो Rahul Gandhi डिजर्व नहीं करते और सोनिया गांधी बार डांसर हैं, कोई इसका जवाब देना चाहता है? हाँ जी,
I am not saying है कि वो बार डांसर इसलिए डिजर्व नहीं करती, वो इटालियन इसलिए डिजर्व नहीं करती,
इटालियन है अभी भी वो India, हाँ
तो इंडियन हो चुकी ना।
नो मैम, मैं ये कहना चाहती हूँ, जैसे ऋषि सुनक की बात आई, ऋषि सुनक को लोग पसंद भी करते हैं, उनको एक्सेप्ट भी करते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने आप को ऐसा बनाया है।
ओरिजिन वहाँ का है।
ज़रूरी नहीं कि अगर हम इंडियन हैं और अगर हम बाहर जाके Politics कर रहे हैं तो आप किसी इस बेसिस पे हमें ये बोलो कि ये तो इंडियन है, ओ शिट इसको नहीं लेंगे। नहीं, उसने वहाँ की Politics को समझा। और रही बात सोनिया की, तो सोनिया का बैकग्राउंड ये उस, उस वो आज कहाँ है ये उसको मतलब आइडेंटिफाई नहीं करता है। शायद आपको पता भी नहीं है कि वो बार डांसर क्यों थी, मे बी उसके घर में कोई प्रॉब्लम हो।
नहीं थी या नहीं थी ये भी नहीं मालूम है, ये सिर्फ आरएसएस का प्रोपेगेंडा है सिर्फ।
आप किसी को क्वेश्चन कर रहे हो, आप किसी को क्वेश्चन कर रहे हो, पर आपको ये नहीं पता कि आप क्वेश्चन किस चीज़ के लिए कर रहे हो। और रही बात सोनिया गांधी की, तो उसमें इतनी काबिलियत है कि वो देश को संभाल सके, क्योंकि भले ही कोई भी पॉलिटिकल लीडर आता है, पर सोनिया गांधी ने अपने पूरा दिमाग और अपने पूरे दिल से Congress को पहुंचाया है।
इतने साल से Congress ही थी जो कर रही थी। मैं मोदी सरकार को भी प्रमोट करती हूँ और Congress को भी, क्योंकि मेरे हिसाब से ये इम्पोर्टेंट है कि लीडर कैसा होना चाहिए। अगर आज सब मोदी जी को सपोर्ट करते हैं तो मे भी कुछ अच्छी चीज़ है। वैसे ही सोनिया गांधी में बहुत सारी अच्छी चीज़ें थी और तैंतीस साल के होने के बाद भी अगर आपको लगता है कि Rahul Gandhi डिज़र्व नहीं करता, यस मैम, तो वो डिज़र्व करते हैं।
तिरपन। हाँ।
बात यह है कि मे बी क्योंकि बहुत पहले ऐसा फैला था, I don't know कि ये सच है या नहीं, जब राजीव गांधी आए थे तो उनकी भी हत्या करवा दी गई थी, इसलिए मे बी गांधी परिवार ये नहीं चाहता हो कि उनकी जो Rahul Gandhi है वो बने।
अच्छा, आपको ये पता है कि 2004 में उनके पास ये अपॉर्चुनिटी थी कि वो प्राइम मिनिस्टर बन सकती थी, लेकिन वो नहीं बनी। अच्छा, मैं आपसे इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये देखिए मेरा एक धर्म भी है एक पत्रकार होने के नाते कि आप जैसे युवा अगर प्रोपेगेंडा का शिकार हो रहे हैं, जैसे जवाहरलाल नेहरू के लिए तमाम तरह की उनका कैरेक्टर असैसिनेशन किया जाता है कि उनके पचास तरह के अफेयर थे, वो इस तरह के आदमी थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, वो कश्मीरी पंडित थे, आप सोचिए, और पंडित उनकी कास्ट है, वो वो कश्मीरी पंडित हैं।
माउंट पंडित नहीं थे वो, उनकी कास्ट नहीं है मैम,
नहीं, आपको पता है कश्मीरी पंडित हैं वो?
पता है, लेकिन उन्होंने चेंज करवा के, मैंने बहुत जगह सुना है, मैंने देखा भी है कई जगह, मेरे को एक्सप्लेन किया है।
<laughs> क्या चेंज कराया उन्होंने? आप मुझे किताब का रेफरेंस दीजिए, आप मुझे अखबार का रेफरेंस दीजिए।
अखबार का एक्सप्रेस नहीं, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की बात नहीं है।
व्हाट्सएप की बात है, इसीलिए मैं कह रही हूँ। देखिए मेरी आपको राय ये होगी, आप काफ़ी ब्राइट मुझे दिख रही हैं और मुझे लगता है कि आप बहुत अच्छा करेंगे आगे बढ़ के। मैं ये समझती हूँ कि एक पढ़ी लिखी लड़की छात्रा होने के नाते आपका ये फ़र्ज़ है कि आप वेरीफाइड ख़बरों को पढ़ें। हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और हम इस पर बात करेंगे कि जो रोज़गार का मुद्दा है, ख़ासकर आपको लगता है कि पिछले दस सालों में हम केंद्र की सरकार को देखें और राजस्थान सरकार को पिछले पाँच साल में, आपको लगता है कि रोज़गार बढ़ा है? ऐसा आ, आपको लगा है कि अब आप पढ़ के निकलेंगी बाहर तो जॉब मिलेगी?
मैम ऐसा तो नहीं है, क्योंकि रोज़गार क्या, बेरोज़गारी बहुत हो रही है यहाँ पे तो। तो
तो आपको ये नहीं लगता कि हम पॉलिटिकल पार्टी से कहें कि भाई मंदिर तो हम चले जाएंगे, आप हमें नौकरी दे दीजिए?
मैम सबको तो नहीं दे सकते ना वो, ऐसे तो सब मांगेंगे, सबको तो नहीं दे सकते वो नौकरी। हाँ हाँ, इसकी हाँ
हम स्किल्ड, लेकिन लेकिन जो स्किल्ड हैं पहले
लोग मतलब ये है कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट जॉब की बात कर रही हूँ, गवर्नमेंट सबको नहीं दे सकते, प्राइवेट भी है जो जाना चाहते, जैसे बिजनेस है तो सब ऐसे सब बोले कि हमें जॉब
नौकरी, देखिए जो प्राइवेट सेक्टर है वो भी गवर्नमेंट के ज़रिए, गवर्नमेंट के प्रमोशन से, उनकी मदद से आगे बढ़ता है अगर माहौल पैदा होता है प्राइवेट सेक्टर का। गवर्नमेंट जॉब्स तो गिनी चुनी जॉब्स हैं, लेकिन उसमें भी कम से कम करप्शन नहीं होना चाहिए, सबसे पहले पेपर लीक नहीं होना चाहिए। फिर आप
मैम बहुत हो रहा है राजस्थान में तो बहुत आरपीएससी तो बहुत ऐसे आरपीएससी इतना बड़ा एग्जाम्पल है कि सब जानते हैं कि पेपर लीक है, करप्शन है बहुत।
आपको लगता है कि पेपर लीक बहुत बड़ा इशू है यहाँ पर? कोई बताएगा इस बारे में कुछ और? जी।
मैम एक्चुअली पेपर लीक हो रहे हैं बट ठीक है गवर्नमेंट अगर है या नहीं है हमें नहीं पता, बट मैम ऐसा भी तो है ना, सब लोग कह रहे हैं राजस्थान मतलब अभी Congress सरकार में हो रहा है, तो मैम पाँच साल में क्या टेक्नोलॉजी नहीं बढ़ती है? टेक्नोलॉजी बढ़ेगी तो पेपर लीक के तरीके भी बढ़ेंगे ना, तो इसमें ऐसा क्यों है कि Congress सरकार में ही हो रहे हैं? उनमें होगा कुछ करप्शन होंगे, कुछ नेता होंगे, बट टेक्नोलॉजी भी तो बढ़ती है ना, वो किस टेक्नोलॉजी से कब पेपर लीक करे, बट ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि इसको बहुत अच्छे से फिगर आउट करे, जितना हो सके ऑनलाइन एग्जाम्स कंडक्ट कराए जाएँ।
हैंडल किया जाए। बिल्कुल। आप में से कितने लोगों को लगता है कि गवर्नमेंट ठीक से हैंडल कर पाई ये पेपर लीक का इशू या नहीं कर पाई? कोई बताएगा? नहीं कर पाई? सभी बोल रहे नहीं कर पाई, इसे बेहतर करना चाहिए था इनको। और रोजगार के मामले में आपको लगता है गहलोत सरकार अच्छा परफॉर्म कर पाई या नहीं कर पाई? नहीं कर पाई?
मैम बेरोज़गारी तो बढ़ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं जैसे कि काफ़ी योजनाएँ लाई जा रही है, जैसे कि स्किल्ड कोर्स बहुत सारे लाए गए हैं। जैसे अभी मैंने अप्लाई किया था, वो गवर्नमेंट करवा रही है, टैली को टैली का कंप्यूटर कोर्स वगैरह, आर एस सी आई टी बिल्कुल फ्री करवा रही है ताकि बच्चे करें। बट मतलब काफ़ी स्टूडेंट्स भी ऐसे होते हैं, वो खुद गलतियाँ करते हैं, सीखते नहीं हैं चीज़ों को, स्किल्ड होना नहीं चाहते, कुछ होना चाहते हैं जिनको मौका नहीं मिलता। और कुछ आ, मतलब होते हैं बट वो ये सोचते हैं कि हमें हम मोस्टली ये चीज़ें ये होती है कि हमने डिग्री ले ली और हम जो स्किल्ड है उस पर फोकस नहीं करते। अब जैसे मैंने अभी कंप्यूटर कोर्स अभी उसमें फॉर्म लगाया है, तो उसमें अभी हमें सिखाया जाएगा अगले मंथ से समथिंग, तो वो मैं प्रैक्टिस पे जाऊंगी तभी तो चीज़ों को सीखूंगी, तभी तो आगे रोज़गार में जा पाऊँगी। यदि मेरे पास गवर्नमेंट जॉब नहीं होगी तो मैं प्राइवेट में तभी तो कर पाऊँगी। और जैसे भी हम प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं तो वहाँ स्किल्ड पर्सन, आपको कंप्यूटरिंग अच्छे से आनी चाहिए। अब नॉर्मली हम क्या देखते हैं कि बीए वगैरह करते हैं कि यही है और अब गवर्नमेंट की तैयारी करेंगे, बट जो युवा है वो कहीं ना कहीं ये भूल जाते हैं कि गवर्नमेंट की जो लिमिटेड सीट्स हैं, हम अगर उसमें नहीं हुआ तो सेकंड ऑप्शन क्या होगा। हमें स्किल्ड भी होना है, हमें गवर्नमेंट बहुत सारी योजनाएं चला रही है, एक तो कहीं ना कहीं जागरूकता की कमी है और कहीं ना कहीं हम स्किल्ड होने की नहीं सोचते, डिग्री की सोचते हैं।
डिग्री लेकर और बाहर जॉब मिले ना मिले, कोई और बोलना चाहता है इस बारे में स्किल पर?
मैम स्किल पर भी और पर ये अभी ये थोड़े दिन पहले एक पहल India जो कोचिंग क्लासेस शुरू हुई थी वो एकदम फ्री थी, तो वो कहीं ना कहीं युवाओं को शिक्षित करने के लिए थी ना, वो उसके अंदर सारे बैच फ्री थे, आर ए एस के, आई ए एस के, जो कि
गवर्नमेंट ने शुरू किया था ये।
गवर्नमेंट ने चीफ मिनिस्टर Ashok Gehlot ने शुरू करी थी वो एक पहल India, तो वो कुछ दिनों तक चली, उसमें मैं भी थी, मैं भी गई थी, लेकिन उसके बाद वहाँ पे ऐसा कुछ हो गया कि जगह नहीं मिल रही या फिर किसी ने ऑब्जेक्शन किया है क्योंकि इतने सारे बच्चे थे। तो ये नहीं कि मैम ये शिक्षा के ऊपर कोई कदम नहीं उठाया जा रहा गवर्नमेंट के द्वारा।
आप संतुष्ट लग रही हैं।
हाँ, तो ये नहीं है कि कदम नहीं उठाया जा रहा।
हम्म, कोई बात नहीं, इनको अपनी बात कहते हैं, फिर आपकी बात सुन लेंगे।
तो वो कहीं ना कहीं हमारी भी ऐसा हो जा कमी हो जाती है और कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत उनका भी एफर्ट करना ज़रूरी है।
कमी है,
अब हम हर सरकार को तो हम ये नहीं बोल सकते कि हम पूरी तरह संतुष्ट है, क्योंकि अगर हम संतुष्ट बोल देंगे तो कहीं ना कहीं वो भी ऐसे हो जाएंगे कि ये काम नहीं करेंगे।
फिर वो अपना काम नहीं करेंगे।
तो हम किसी को भी संत किसी के को के लिए भी ऐसे नहीं बोल सकते कि हम दोनों सरकारों से मतलब जो भी आए उससे संतुष्ट है।
तो कोई ऐसा है इनसे असहमत है जो समझ रहा है कि सरकार ने इतना काम नहीं किया जितना उनको करना चाहिए था? वो कह रही हैं कि कोचिंग क्लास वो गई जो गवर्नमेंट ने शुरू की,
यस मैम, मैम अभी भी चल रही है वो कोचिंग, बंद नहीं हुई है वो कोचिंग, अभी भी चल रही है। शहीद का कटर, हम खुद जा रही है, ये देखो टी शर्ट पहन रखी है और टाइम है, ये रही टी शर्ट पहन रखी है, ये रही मैम, वही जाना है पूरी कहानी एक पहले India.
अधूरे सपनों की पूरी कहानी, एक पहल India.
Yes ma'am, यस मैम, हमें दो बजे यहाँ इतने मतलब रूल हो गए वहाँ पे कि एक मिनट लेट तो बाहर, मतलब इतना कहीं नहीं है हमें वहाँ पे इतन स्कूलों की तरह मतलब ऐसे किया जाता है।
अच्छा, आपने भी पहन रखी है वो तो टी shirt, तो आप भी उसमें कोचिंग में जाती हैं?
Yes ma'am,
यस मैम, हम आए
ma'am government ने शुरू जरूर की है योजना, लेकिन सपोर्ट नहीं किया इसमें। तो जो अभी हम जहाँ पे कर रहे कोचिंग, वो सर की खुद की बिल्डिंग खरीदी हुई है ये, तो अभी करवा रहे गवर्नमेंट का है, लेकिन कुछ एजेंडा नहीं है गवर्नमेंट का
लेकिन ये कार्यक्रम सरकार का है कोचिंग का। आप कुछ कह रही थी
क्या
इसमें
कि आप कह रही थी इस कोचिंग से आपको क्या फ़ायदा हुआ?
मैम।
इस मैम बहुत कुछ फ़ायदा हुआ है।
बहुत कुछ
हमें ना यूपीएससी की तैयारी करना चाहते थे, लेकिन हमारे पास इतना वो पैसे वगैरह कुछ नहीं थे, हम गरीब परिवार से हैं, तो हमें ये प्लेटफॉर्म मिला कि है ना, फिर हमने फॉर्म लगाया इसका ऑनलाइन, तो हमें एडमिशन मिला था, तो हम जाके एडमिशन कराए। और वहाँ है ना, जब एक जून से हमारी एपीसीटी सेंटर में जो वहाँ पे ऑफलाइन सेंटर दिया गया था, वहाँ हमारी एक महीने क्लास चली। वहाँ उनतीस तीस तारीख को हमें वहाँ से बाहर निकाल दिया गया। फिर वहाँ से हम भटकते रहे, इधर उधर गए, लेकिन हम टोडासरा के पास भी गए, उन्होंने भी मना कर दिया, किसी ने जगह नहीं दी। फिर हमने गार्डन में तक क्लासें ली है,
गार्डन तक में क्लासेस हो रही हैं।
मैम, तलवारिया गार्डन।
गार्डन तक में क्लासें ली है, तलवारिया गार्डन, मैरिज गार्डन में तक क्लासें लिए, वो भी किराए पे लिया था। अब हम शहीद गट्टा वहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे भी है ना सर ने चार बिल्डिंग ले रखी है किराए पे, वहाँ ऑल कोर्सेज की तैयारी होती है सब टाइम के ऊपर होते। और मैम रूल्स तो इतने हैं कि जैसे स्कूल्स में होते हैं ना कि मतलब काम नहीं करके लाए, होमवर्क नहीं करके लाए ना, तो डांटते हैं, फटकारते हैं और समझाते हैं और पढ़ाते तो इतना अच्छा है कि कुछ कह नहीं सकते उसके बारे में।
अच्छी बात कर रही हैं आप, अच्छा पढ़ाते हैं, चलिए ये तो अच्छी बात है। मैं थोड़ा सा राजनीतिक मुद्दे पे वापस आती हूँ, क्योंकि देखिए इस पूरे इलेक्शन को पिछले तीन चार दिन में काफ़ी कोशिश की जी की गई है डिवाइड करने की, और जो टारगेट ऑडियंस है, जो टारगेट वोटर है इस पूरे कैंपेन का, वो ये है यंग लोग, जिसमें ज़्यादातर उनको ये बताया गया है कि भाई देखिए एक Congress पार्टी है जो कि कास्ट बेस्ड Reservation करना चाहती है, कास्ट बेस्ड Reservation बढ़ाना चाहती है, ऐसा कहना चाहती है BJP, बजाय इसके कि ये बताना चाहिए कि भाई जो पिछड़े तबकों के लोग हैं, जैसे वो कह रही हैं। अब ये देखिए कोचिंग भी एक तरह से तरीका है कमज़ोर तबके के लोगों को एक मुख्य धारा में लाने का, तो फिर तो ये भी कहा जा सकता है कि ये भी गलत है।
लेकिन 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 जो लोग ऐतिहासिक रूप से हिस्टोरिकली अगर पिछड़े रहे हैं, उनको मेन स्ट्रीम में लाने का एक ही ज़रिया हो सकता है कि शुरुआत में उनको आरक्षण दी जाए, थोड़ा सहारा मिले, फिर वो आगे बढ़ जाएं।
नहीं मिलना चाहिए।
नहीं मिलना चाहिए। अच्छा, ऐसा क्यों?
मैम मतलब आरक्षण शिक्षा में तो नहीं मिलना चाहिए, इतना तो हो कम से कम।
ऐसा क्यों? आपके फादर क्या करते हैं?
मैम मेरे पापा शॉप पे काम करते हैं।
अच्छा, अगर आपके फादर मान लेते हैं एक सफाई कर्मचारी होते हैं, क्या आपके पास इतनी फैसिलिटी होती है, आप इतने अच्छे कॉलेज में आके पढ़ती हैं?
मैम आरक्षण से तो मैं फिर भी नहीं आई। मैं
आप नहीं, मैं कह रही हूँ कि एक मान लेते हैं एक नीची जाति की, पिछड़ी जाति की एक लड़की होती जिसके फादर मान लेते हैं सफाई कर्मचारी होते हैं, तो आप नहीं चाहती कि वो लड़की आके इस कॉलेज में पढ़े?
मतलब अपनी काबिलियत से हो ना।
हाँ, एक बार इनकी बात सुन लेते फिर आएंगे। हाँ जी।
मैम अपनी काबिलियत से हो ना, जहाँ शिक्षा में तो नहीं होना चाहिए आरक्षण।
नहीं, लेकिन ये बताइए, वो सफाई कर्मचारी की लड़की आपसे मुकाबला कैसे करेगी काबिलियत में?
मैम क्यों?
के लिए किताब ही नहीं होगी, उसके पास सोर्सेज ही नहीं होंगे तो वो आगे बढ़ेगी कैसे?
हाँ बोलिए। हाँ, खुद से।
जब उसके पास में सोर्सेज ही अवेलेबल नहीं होंगे, वो स्कूल जा ही नहीं पाएगी, उसके घर पे इतनी फाइनेंस मतलब उसको नहीं मिल पाएगी, पैसे नहीं होंगे, तो वो कैसे आपसे कम्पीट करेगी?
मैम Reservation मुझे लगता है कि ना जो ये आरक्षण है ना, ये कहीं ना कहीं इकोनॉमिक बेस पे कर देना चाहिए कि जिस जिसकी मतलब
लेकिन आप बताइए, तो Economy भी तो कास्ट बेस्ड है ना, जिसकी जो जाति होगी वो काम करेगा।
मैम मैं दे, देखती हूँ एक जाति में कुछ लोग हैं, एक जाति में कुछ लोग हैं जिसमें एक घर में जैसे एक जाति में बहुत सारे, एक गांव है एक जाति का, तो उसमें भी चार पांच लोग तो ऐसे हैं जो बहुत पैसे वाले हैं उस जाति के भी, बट वो भी उस आरक्षण का फ़ायदा उठा रहे हैं और जो एक गरीब है
हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन उसके लिए क्रीमी लेयर का प्रोविजन है, आपको पता है ना?
वो है। लेकिन मैम मुझे लगता है फिर भी
आपको पता है दलित अभी भी गांव के बाहर रहते हैं और बाकी लोग अंदर रहते हैं, उन्हें कोई भी ऐसा काम करने की इजाज़त नहीं, वो दूध नहीं बेच सकते, वो और कोई खेती बाड़ी का काम नहीं कर सकते।
गाँव से आती हूँ मैं, ये सारी चीज़ें फेस मैंने देखा है, ये बिल्कुल वो जातिवाद होता है गांव में।
देखा है आपने वहाँ?
और जैसे कि हम मिटाने की कोशिश करते हैं क्योंकि हम यूथ हैं, बाहर पढ़े हैं, सब साथ में रहते हैं, तो वो हमें लोग, दूसरे लोग भी हमें बोलते हैं कि नहीं नहीं इस तरीके से कर रहे हो तुम लोग, तो ये है वो है, बट फिर भी और मुझे लगता है ज़्यादा शायद वो लोग करते हैं जो पैसे में है, जो कम पैसा है।
तो आपको लगता है कि आपके गांव की जो दलित लड़की है उसे क्या इस कॉलेज में पढ़ने का अधिकार मिलना चाहिए या नहीं?
अधिकार है मैम, क्यों नहीं अधिकार है, उसको पढ़ने का अधिकार है सबको।
और उसे अगर थोड़ी मदद मिले Reservation से फिर वो आगे बढ़ जाए तो आपको बुरा लगेगा?
नहीं मैम बिल्कुल बुरा नहीं लगेगा, लेकिन कहीं ना कहीं जैसे वो उसको एक अच्छे कॉलेज अच्छे स्कूल्स नहीं मिल रहे हैं और एक Reservation से मिल जाए तो बहुत है, लेकिन मुझे फिर भी लगता है कि उससे पहले जो जैसे ज़्यादा पैसे वाले होते हैं वो अच्छी कॉलेजेस अच्छे इंस्टीट्यूट हर चीज़,
और Reservation से अगर उसे मिल जाए? आप ये कह रही हैं कि कमज़ोर तबकों में भी पैसे वाले लोग फ़ायदा उठा लेते हैं Reservation.
और जो जो रियल में जो लायक होता है उस चीज़ उसको नहीं मिलता।
आप क्या कह रही थी? कुछ कह रही हैं आपकी होना चाहिए Reservation है ना? हाँ, मुझे बताइए क्यों?
चाहिए because मतलब कि हाँ ये जर्नल जो उन लोगों को है क्योंकि उनको इतना आरक्षण नहीं मिलता तो वो उन, उनको लगता है कि हमें ज़्यादा मिलता है ऐसे वगैरह वगैरह।
हम्म हम्म हम्म।
ठीक है आरक्षण नहीं मिलना चाहिए मैं ठीक है मैं खे दिया लेकिन फिर जाति भी नहीं होनी चाहिए। फिर जाति के ऊपर वो अनटचेबिलिटी भी होती है छुआछात होता है और मतलब काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलती है। ऑब्वियसली मॉडर्न सोसाइटी में ये देखने को नहीं मिलता लेकिन कभी फिर भी कहीं पे गाँव कस्बे वगैरह उनके अंदर ये बहुत ज़्यादा चीज़ें होती है एंड ये सारी चीज़ें होती है तो मेरे हिसाब से आरक्षण गलत नहीं है हमें मिलना चाहिए because we deserve and जो वो लोग हैं उनको लगता है कि गलत है फिर जाति हटा दो एक काम करो फिर जाति।
तो आप कह रही हैं अगर जाति पर आधारित भेदभाव जिस दिन खत्म हो जाएगा उस दिन आरक्षण।
हाँ उस दिन आरक्षण ख़त्म हो जाना चाहिए ठीक है जिस दिन जाति पे
मैम गवर्नमेंट को रादर देन कि कास्ट बेस्ड Reservation होना चाहिए या नहीं नहीं होना चाहिए, इस पर फोकस करने से ज़्यादा ये ज़रूरी है कि वो कास्ट पे फोकस करे कि कास्ट भी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। लाइक हमें इंडिपेंडेंट हुए seventy five seventy six years हो गए हैं, तो तुम्हें इस चीज़ पे अगर तब से काम स्टार्ट हो जाता तो अभी तक बहुत ज़्यादा चीज़ें खुल जाती।
लेकिन आपको लगता है हमारे समाज में भी बहुत जातिवाद है? मान लेते हैं आप जिस भी जाति की हैं कि आप अपने अपनी अपनी जाति से बाहर आप शादी कर सकती हैं?
तो मैम because of रिलीजन जो हमारे पुराण वगैरह ये सब है। नो मैम, ये वही तो फैमिली सिस्टम, सोसाइटल सिस्टम ऐसा अभी भी है।
नो मैम ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता होता है फैमिली
तो
आप में से कितने लोगों को आपको लगता है ये परमिशन होगी कि चलिए जाति से बाहर शादी कर लेते हैं, कोई बात नहीं, बिना डर के? कोई है? कितने लोग बोल रहे हैं? एक, दो, तीन। पर नहीं नहीं, मैं पूछ रही हूँ परमिशन मिलेगी, मैं वही पूछ रही हूँ कि कितने लोगों को परमिशन मिलेगी? एक, दो, तीन, चार। आपके आपके पेरेंट्स प्रोग्रेसिव हैं और बाकी कितने लोगों के घर में नहीं मिलेगी परमिशन? <laughs> इसका मतलब जाति है, जो जाति नहीं है। <laughs> हाँ?
पर गवर्नमेंट ने अभी इसके लिए इसको ख़त्म कर एक करने के लिए एक कदम तो उठाया है ना। उन्होंने बोला कि अगर आप इंटरकास्ट मैरिज करते हो तो हम आपको आगे से पाँच लाख या फिर दस लाख आए दस लाख मुझे अमाउंट याद नहीं है तो हम उतना करेंगे। तो गवर्नमेंट ने इस पर आगे कदम बढ़ाया है ताकि ये ख़त्म।
हम्म,
और मैम कास्ट सिस्टम ठीक है, अनटचेबिलिटी वगैरह ये सब है, पर मैम अभी
मनी माइंडेड मैम, वो तो मनी माइंडेड हो गया ना,
हम्म।
मैम मैम ऐसा कोई नहीं होता कि हम पैसे के लिए इंटरकास्ट मैरिज करने दें, ऐसे तो कोई पेरेंट्स वो नहीं करेंगे, परमिट नहीं करेंगे कि तुम पैसे के लिए कर लो, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा।
वो अपनी ब्रेन के
अच्छा, जैसे आप सोच रही हैं अलग अलग कास्ट में होनी चाहिए शादी, अलग धर्मों में भी होनी चाहिए क्या?
मैम इम्पॉर्टेंट ये, ये नहीं है कि अलग कास्ट है या अलग, इम्पॉर्टेंट जैसा कि हम बोलते हैं लव, सो इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको जिससे प्यार है आप उससे शादी करो। और रही बात रिलीजन की, वो हमारी रूट्स में है, कास्टिज्म हमारे रूट्स में है। हम अपने पेरेंट्स को ये नहीं बोल सकते मम्मा मुसलमान अच्छे होते हैं तो मैं उससे शादी करूँगी, वो आज भी यही बोलते हैं कि नहीं वहाँ नहीं जाना है। क्यों? क्योंकि वो हमारे उनके हमारे बहुत बार झगड़ा भी होता है इस बारे में, लेकिन ये जानते हुए ये समझा है मैंने कि वो हमारे पेरेंट्स के बहुत अंदर डीप रूट्स में, उनको ये कह देना कि मैं किसी और से शादी करूँगी तो वो उनका भेजा हिल जाएगा, ऐसा नहीं होता।
आपको लगता है कि ये Love Jihad का जो पूरा प्रोपेगेंडा है ये झूठ है या इसमें कुछ सच्चाई है?
मैं आती हूँ उधर। जी।
जो हमारी ओल्डर जनरेशन है उनका माइंडसेट ये है कि जो हमारे कल्चर और ट्रेडिशन है उसको आगे बढ़ाना है, जनरेशन टू जनरेशन आगे देना है। इसलिए वो लोग बोलते हैं कि सेम जाति में वो करो, क्योंकि ऑब्वियसली तुम्हें पता है एक हिंदू और मुसलमान अगर शादी करते हैं तो वो क्वेश्चन सबके में आएगा, चाहे कितना ही वो फ्री इंसान हो, कितना ओपन माइंडेड हो, कि हम फॉलो क्या करें, क्योंकि शादी एक होती ही ऐसी चीज़ है जिसके अंदर कल्चर होते हैं, शादी करते हैं उस टाइम पे बहुत सारे कल्चर्स हम फॉलो करते हैं। तो वही है कि कल्चर ट्रेडिशन आगे बढ़ाने के लिए उनका माइंडसेट ये होता है कि हमारा जो रिलीजन है, हमारा जो ट्रेडिशन है वो आगे तक बढ़ता जाए, वो उनका ये।
उसको फॉलो करते रहें। जी, आपको लगता है कि होना चाहिए क्या अलग अलग मज़हबों में शादी होनी चाहिए?
नहीं मैम, क्योंकि इसमें ये हो सकता है कि हिंदू होंगे तो वो बोलेंगे कि हमारे कल्चर को फॉलो करो, और जो मुस्लिम होंगे वो कहेंगे कि हमारे कल्चर को, तो इसमें लड़ाई झगड़े का अंदेशा हो सकता है, तो इसलिए ऐसा नहीं होना चाहिए।
कोई बीच का रास्ता निकल सकता है?
नहीं मैम। हाँ, ये जाति हो सकती, थोड़ा वो जाति में डिफरेंट, और फिर ये मैं जानती हूँ कि पर्सनल मैटर हो गया क्योंकि फैमिली कोई भी इजाज़त नहीं देती।
हाँ।
अभी यहाँ पे बहुत सारी लड़कियाँ बोल तो रही है लेकिन इनकी फैमिली इजाज़त नहीं देती। मुझे पता है, सब पता है कि कोई फैमिली इजाज़त नहीं देती, हर सबकी फैमिली अलग होती है, उनका माइंडसेट अलग होता है कि क्या है क्या नहीं है। Because ये होना चाहिए कि हाँ, एक लव की बात अलग होती है <laughs> कि ये जो बहन बोल रही थी कि लव होना है तो इनका मसला अलग है, वो पेरेंट्स
फिर हाँ कर देते हैं because अपने बच्चों की खुशी के लिए, इसलिए वो हाँ कर देते हैं। बाकी
लेकिन एक बात तो मुझे यहाँ तय लग रही है कि ऐसा नहीं है कि एक ख़ास धर्म की लड़कियाँ बेवकूफ़ हैं, कोई उन्हें आके बुद्धू बना के चला जाता है। झूठ है?
झूठ है जी। हाँ।
क्योंकि मुस्लिम लड़कियों में इतना तो दिमाग होगा ना कि हमें कौन से रास्ते पे चलना है। अभी हमने थोड़े दिन पहले
मैम ऐसा नहीं है, बहुत सी मैरिजेज ऐसी सक्सेसफुल भी रही हैं, ऐसा नहीं है।
हाँ, अभी हमने ये सुना है कि हिंदू लड़के हिंद, उसको मुस्लिम को लेके जा रहे हो और मुस्लिम लड़के हिंदू को लेके, लेकिन
ये भी सुनने में आ रहा है कि आप भगवा ट्रैप उसे नाम दे रहे हैं, वो वो भी झूठ है आपको लगता है?
जी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। जी मैम, क्योंकि ना तो हम सब लड़कियों में दिमाग है कि हमें सही रास्ता कौन सा है, हमारा गलत रास्ता कौन सा है, तो तुम खुद because तुम खुद देखो ना कि तुम्हारा रास्ता कौन सा सही है, तुम उस पर चलो। और बस ये होता है कि हिंदू लड़के ख़राब है या मुस्लिम लड़के ख़राब है, ऐसा नहीं है।
तो आप में से ज़्यादातर लड़कियाँ अपनी लाइफ प्रोफेशनल ज़िंदगी जीना चाहती हैं और मतलब आप ये चाहती हैं कि आप सिर्फ इसलिए ना बीए का पा, कोर्स पास करें कि अच्छा लड़का मिल जाए, शादी हो जाए। नहीं? आप में से कितनी लड़कियां ऐसी हैं जो अपने को एक प्रोफेशनल वुमन की तरह देखना चाहती हैं? सब लोग? ये ये वादा टूटेगा तो नहीं? कुछ ना कुछ बन के दिखाना है।
पेरेंट्स ये चाहते हैं, इवन पेरेंट्स ये चाहते हैं, वो बोलते हैं शादी बाद में करना, पहले बन जाओ, प्रोफेशनल हो जाओ।
हाँ? आपको लगता है कि इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी गवर्नमेंट्स को, पॉलिटिकल पार्टीज़ को क्वेश्चन करते रहें या फिर फेक न्यूज़ के जाल में फंस जाएं? हमारी दोस्त पीछे बैठी हुई हैं वो। ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना? आपको लगता है कि एक बड़ा तबका फेक न्यूज़ के जाल में फंसा हुआ है? हम्म।
जो ओल्डर फीमेल्स हैं उनमें नहीं होंगी।
फिर से बोलिए।
जितनी अवेयरनेस हमें आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है उतनी आपको गांव के साइड में नहीं देखने को मिलेगी। मतलब अगर गांव, हाँ।
उन्हें जो बताया जाता है वो वही मान लेती है, सच वही मान लेती है जो उनको जो भी बताया जाता है, भले वो फेक हो सच हो, वो इतना दिमाग नहीं लगाती, इतना नहीं सोचती कि इसके पीछे क्या रीज़न है, क्या सच है नहीं है। उनको जो बताते हैं वो वही मान लेती है और उन- उस पर ही चलती रहती है, फिर ऐसा चीज़ होती है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। कोई इनमें से कोई बात कहना चाहता है जो छूट गई है, कोई बात आप में से जो बोली नहीं है लड़कियां? जी हाँ, पहले इनसे बात कर लेते हैं, फिर आपकी तरफ आती हूँ। जी।
आरक्षण से मैं बिल्कुल संतुष्ट हूँ, क्योंकि गरीब की लड़कियाँ होती है जिनके पिता थोड़े मतलब ऐसे मजदूर होते हैं, मेरे पिता मजदूरी करते हैं, तो मुझे तो आरक्षण मिलना चाहिए, बाकी लोगों का पता नहीं।
अच्छा,
<laughs> मुझे तो आरक्षण मिलना चाहिए,
इनको मिलना चाहिए आरक्षण, लगता है आपको?
क्योंकि मैम
लेकिन आप ये बताइए, नहीं तो ये बताइए फिर ये कैसे तय होगा?
मैम देखो, मैं यूपीएससी का मतलब मैंने फॉर्म अप्लाई किया हुआ है एक पहले India से, तो इसलिए तो फ्री है, लेकिन अगर अब हम दिल्ली जाकर पढ़े तो दृष्टि में अकेडमी में उसमें एक लाख फीस है, तो बताओ हमारे पापा कहाँ से भरेंगे।
तो आप चाहती हैं आरक्षण होना चाहिए, एक बार उनकी राय ले लेते हैं फिर हम शो को ख़त्म करेंगे। जी हाँ, आप बताइए।
मैम मैं ये बोलना चाहती हूँ कि अगर राम राज्य बनाना चाहते हो तो फिर अच्छे तरीके से बनाओ। मतलब अभी लड़कियों के साथ भी काफ़ी ऐसा हो रहा है, मतलब गलत चीज़ें हो रही है, तो फिर उसको भी मिटाओ ना। जो पहले
तो वो आप स्टेट गवर्नमेंट को बोलो ना, सेंट्रल गवर्नमेंट पे क्यों आ रहे हो?
मतलब वो तो सेंट्रल, वो तो सारी गवर्नमेंट के लिए, वो गवर्नमेंट कहाँ से आ गई? महिला सुरक्षा स्टेट के लिए भी, सेंट्रल के लिए भी, सबके लिए राम राज्य बना। फिर या आजकल होता है कि मतलब सोशल मीडिया पे ऐसे कि गालियाँ निकाल के चले जाते हैं। पहले कौन, पहले के ज़माने में कौन सी गालियाँ निकाल देते थे? मतलब राम राज्य, राम जी कौन सी, आपने कहाँ सुना राम जी को गाली देते हुए? पहले के ज़माने में रावण ने सीता का हरण किया था, वो भी बिना टच किए उनको, उन्होंने कहीं टच नहीं किया था उनको। तो फिर राम राज्य बनाना चाहते हो तो फिर अच्छे तरीके से बनाओ, नहीं तो फिर हटा दो ये चीज़ें।
और फिर आपको लगता है कि राम राज्य चलिए अच्छी बात है, लेकिन संविधान से चलना चाहिए देश तो?
हाँ, संविधान से चलो ना। संविधान पिचहत्तर साल पहले हमारा संविधान बना था, तो वो किस लिए बना था? ताकि मतलब आ, आ, उन्होंने इसलिए बनाया था ताकि नई जनरेशन हो वो इसके ऊपर चले।
लास्ट कमेंट्स लेती हूँ। जी आप बताइए। हाँ
मैम, जैसा कि ये सब कह रहे हैं कि मतलब Reservation से कोचिंग वगैरह, तो मैम अ, मैं बताना चाहूँगी राजस्थान गवर्नमेंट ने अभी एक स्कीम स्टार्ट करी है, मुख्यमंत्री अनुप्रीति कोचिंग योजना। मैम उसमें कोई Reservation नहीं है, उसमें गर्ल्स और बॉयज़ को, गर्ल्स और बॉयज़ को दोनों को, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का हो, मेरिट वाइज कोचिंग प्रोवाइड कराता है। No ma'am, this ma'am reservation.
चलिए अच्छी बात है, Reservation हो या ना हो, लेकिन सरकार का ये काम है कि वो कोचिंग प्रोवाइड कराए, लिमिटेड सीट्स हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत अच्छा डिस्कशन रहा और मेरी भी आंखें खुल गई आपसे बात करके, और ऐसा लगा, ऐसा नहीं है कि सब तरफ अंधेरा है, वरना अक्सर ऐसा एहसास होता है कि शायद हमारे जो युवा हैं वो एक तरह से धर्मांधता के कुएं में धकेले जा रहे हैं और वो जा रहे हैं, ये भी ऐसा लगता है। लेकिन आप लोगों से मिलके बहुत खुशी हुई। आप सबको my best wishes to all of you. Thank you.
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।